नमस्कार, आइए बात कर लेते हैं सबसे पहले आपकी कनिष्ठा उंगली के बारे में। कनिष्ठा उंगली किसी भी व्यक्ति के बौद्धिक स्तर को बताई जाती है, भाषा शैली को बताती है, आपके कैसे विचार हैं, आप कितनी जल्दी किसी बात से उखड़ जाते हैं, आपकी किस प्रकार की याददाश्त है। यदि सूर्य की उंगली के साथ ये उंगली चिपक कर चलती है तो इन गुणों में वृद्धि करती है। यहाँ पर उंगली की लंबाई सूर्य की फर्स्ट उंगली के कट तक नहीं पहुंची और साथ ही साथ इसकी गहराई भी ज़्यादा है। यानी कि ये तो निश्चित बात है कि व्यक्ति में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं है, लेकिन उसके जीवन के अंदर क्योंकि जब ये इतनी गहराई तक जाती है तो धन के लिए संघर्ष भी ज़्यादा कराती है। कुल मिलाकर मिलता है व्यक्ति को, लेकिन बहुत संघर्ष करने के बाद। आइए बात करता हूँ उसके बाद मैं आपकी सूर्य की उंगली के बारे में, यश के लिए, मान सम्मान के लिए, माता पिता भाई बहनों से संबंध के लिए, जीवन में यात्राओं के लिए, विदेश यात्राओं के लिए, इन सब बहुत सारे कारक हैं इस उंगली के, उनके लिए जानी जाती है सूर्य उंगली की का प्रभाव। यहाँ पर यदि मैं इस सूर्य की उंगली के प्रभाव को देखता हूँ तो ये अपने आप में यहाँ पर उपयुक्त है, कोई ज़्यादा खराब नहीं कह सकता। जिस क्षेत्र भर में आप जितनी आपकी पढ़ाई शिक्षा है उस हिसाब से आपका सम्मान है। कुल मिलाकर किसी प्रकार की बदनामी के कोई योग नहीं। माता पिता को बहुत प्रेम करने वाले हैं, बुढ़ापे तक उनकी सेवा करने वाले हैं, अपनी तरफ से भाई बहनों से संबंध भी खराब नहीं है। तो कुल मिलाकर जो सूर्य के कारक हैं वो यहाँ सब उंगली के अंदर मौजूद है। कोई अभी बहुत बड़े किसी हड्डी के रोग के संकेत नहीं। ये शनि की उंगली है, इसको धन की स्थिति के लिए जाना जाता है। यहाँ पर इसको रोगों के लिए भी जाना जाता है। यहाँ पर कहते हैं शनि शनि धीरे धीरे रोगों का प्रवेश करने के लिए देखा जाता है। साथ ही साथ धन की मजबूत स्थितियों के लिए देखा जाता है। यहाँ पर एक ग्रहण शक्ति का एक बड़ा प्रतीक बीच में उंगली पर, यानी कुल मिलाकर फिल्टर होकर के धन आता है, उतना नहीं आता जितना व्यक्ति अपने आप से संतुष्ट हो सके। थोड़ा सा मानसिक चिंताओं को भी यहाँ पर दिखलाता हुआ फर्स्ट पर्व है। आइए बात करता हूँ बृहस्पति की उंगली की। बृहस्पति की उंगली और उसके सेकंड पर्व, मैंने हमेशा कहा सेकंड पर्व जाना जाता है खान पान के लिए, व्यक्ति के पारिवारिक रिश्तों के लिए, ईश्वर की भक्ति के लिए। कुल मिलाकर के यदि मैं यहाँ देखता हूँ तो ये कट बहुत ज़्यादा प्रभाव डालता है किसी भी व्यक्ति के। बृहस्पति कारक होता है विवाह का, और विवाह कारक होता है किससे, पति से या पत्नी से, आदमी से या औरत से। तो कुल मिलाकर उससे संबंध खराब वर्तमान में यहाँ रेखाएं। इतनी बात इससे ज़्यादा जानी जाती है, कोई ज़्यादा खराब बात नहीं कह रहा हूँ, वर्तमान में स्थिति यहाँ पर खराब। आइए बात करता हूँ संतान का सुख सहयोग है। आइए बात करूंगा बुध पर्वत के बारे में। बुध का पर्वत, और यहाँ पर ये वो रेखाएं खड़ी हैं जो बताती हैं कि चाहे कैसे भी रास्ता बने, कोई सा भी रास्ता बने, परंतु आप उस अपने कर्म के द्वारा आप उस रास्ते के द्वारा धन के आगमन पैदा करने वाले व्यक्ति हैं। स्थितियां कैसी भी क्यों न सही, धन को पैदा करते रहते हैं। ये यहाँ पर बताने वाला बुध पर्व है। साथ ही साथ संतान का सुख सहयोग भी मिलेगा। आइए सूर्य पर्व के बारे में चलते हैं। सूर्य का पर्व और बहुत सारी रेखाओं के बिखराव के साथ में जुड़ा हुआ। सूर्य पर्व पर जितनी रेखाएं एक दूसरे को इलझ करके चलती हैं, एक दूसरे को काट करके चलती हैं, उतना ही व्यक्ति के अंदर ज़्यादा संघर्ष होता है, सर्विस का परिवर्तन होता है, नौकरी का परिवर्तन होता है। तो कुल मिलाकर स्थान परिवर्तन, भाग दौड़, ये सब चीज़ें सूर्य पर्वत पर वर्तमान में दिखलाई पड़ रही हैं। आपने कोई जॉब, संविदा जॉब के बारे में मुझे बताया है, तो निश्चित रूप से जब वो रही होगी तो वहाँ पर उसका आप समझ लीजिए प्राइवेट जॉब मिल जाए या संविदा में जॉब मिल जाए, जब उसका पूरा फलित हाथ में नहीं हो तो उसका फ़ायदा भी कितना है। अब बात करता हूँ यहाँ पर मैं आपके शुक्र वलय के बारे में। शुक्र वलय जो पूरी तरीके से बना नहीं, यहाँ पर अगर मैं कहूँ तो सिर्फ ये एक तरह के से जो है ना तो शनि वलय वलय की श्रेणी में है ना शुक्र वलय की है। कुल मिलाकर सूर्य से लेकर बृहस्पति की तरफ की तरफ इसका इशारा है, यानी कि भाग दौड़ भी है और इस पर भक्ति भी है और उसके पास सफलता कम है क्योंकि नीचे काटने वाले निशान भी हैं। यहाँ पर Bhagya rekha आपके पास जैसी भी है फिर भी Bhagya rekha है जो आपको किसी न किसी जरिए से आपका जीवन में धन का आगमन कराती रहती है। बहुत अच्छी बात नहीं कह सकता, अभी कोई करोड़ों में बात नहीं कर सकता, लेकिन जीवन में बहुत सारी रेखाएं बनती हैं। अभी तो मैं इतना ही कह सकता हूँ कि हाँ, भाग्य इसने आपको भाग्य दिया है विधाता ने, जिससे आपको वो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको कुछ भी नहीं मिलता, आपको कुछ ना कुछ मिल जाता है। यहाँ पर देखिएगा एक ब्रैकेट्स बनाती हुई रेखाएं भी हैं और साथ के साथ जिम्मेदारी की रेखाएं। बृहस्पति से लेकर के शनि को तरफ रेखा जाए तो व्यक्ति अपनी जिम्मेदारियां बनाता है, साथ ही साथ अपने जीवन के अंदर उसका स्वयं का मकान पैतृक संपत्ति का भी होता है और वो व्यक्ति या तो अपने पैतृक संपत्ति वाले मकान में निर्माण करता है और नहीं तो स्वयं भी एकत्रित कर लेता है। आपके जीवन में आगे ऐसा कर सकते हैं आप। आइए हृदय रेखा को देखिएगा। हृदय रेखा बहुत सारी कटने वाली रेखाओं से है। जहां हृदय रेखा सर चलती है उसी प्रकार साथ साथ ये काटने वाली रेखाएं, यानी जब इस प्रकार से रेखाएं काटें तो इसका मतलब होता है व्यक्ति का मन जो है वो दुखित है, व्यक्ति का मन के अंदर अशांति है, इस प्रकार को दिखलाने वाली रेखाएं। हाँ, ऐसा कह सकता हूँ कि थोड़े बहुत पेट खा पेट का खान पान के रोगों का ध्यान रखना है। बाकी पत्नी के साथ संबंध से हृदयांगिनी रेखा बोलते हैं इसे। हृदयांगिनी रेखा पर भी कट हो जब मौजूद तो व्यक्ति के जीवन के अंदर पत्नी के साथ तेर तमेर चलती रहती है, यानी कि कहा सुनी चलती रहती है। आइए बात करूंगा इसके बाद मंगल वर्ग की कर्म रेखाओं के बारे में। जहां मंगल पर्व की कर्म रेखाएं चलती हैं, कहीं दीप बनाती हैं, कहीं लहरदार बन जाती हैं, कहीं टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है, यानी कुल मिलाकर कर्म करें और कर्म से लाभ न मिलने के पूरे संकेत आपके मंगल पर्व में हैं। यानी मंगल पर्व कहीं से भी एक तरीके से आप स्थिर ही नहीं हो पाते कि मैं कौन सा कर्म करूं, और साथ ही साथ कितनी बार मन बुझ जाता होगा, हार मान जाते होंगे, फिर दोबारा खड़े जाते होंगे, क्योंकि मेहनत बहुत ज़्यादा और उसके बाद फल बहुत कम। अभी ये वर्तमान में स्थिति है। आइए बात करता हूँ इसके बाद मैं सीधा आपकी Buddhi rekha के बाद। Buddhi rekha ये सीधी यहाँ से जाती है, तो एक मंगल रेखा इधर से इसके अंदर आकर के भी मिलती है। यानी कि कुल मिलाकर के अड़चने आती हैं, किसी भी निर्णय को लेने की शक्ति पूरी है, अलग सोच है, सारी दुनिया से बिल्कुल अलग सोच, पूरे परिवार में जिसने किसी ने अलग काम ना किया हो वो उस परिवार के काम को आप करते हैं, क्योंकि आपकी Buddhi rekha थोड़ी अलग चलती है। ये थोड़ा सा व्यक्ति को जिद्दी स्वभाव का बनाती है, अड़ियल बनाती है। तो ये अच्छी बात है कि आप बैलेंस Buddhi rekha के साथ हैं, जिद्दी हैं, जिद करेंगे और तभी तो अपने आप को सिद्ध करेंगे। तो कुल मिलाकर मैं इसे Buddhi rekha ही बोलता हूँ, अच्छी Buddhi rekha बोलता हूँ। द्वितीय Mangal parvat की बात करता हूँ। यहाँ पर अभी किसी प्रकार के कोई मुकदमे, झगड़े, झंझट इस तरह के कोई इस यहाँ पर स्थिति नज़र नहीं आती है। तो ये अपने आप में यहाँ पर आपकी कुल मिलाकर जो Buddhi rekha का फल और मंगल प्रथम और मंगल द्वितीय पर्व का फल है। आइए बात करूंगा चंद्र पर्वत के बारे में। चंद्र पर्वत यहाँ से बहुत सारी रेखाएं दिख रही हैं, प्रगति रेखाएं। ये प्रगति रेखाएं जब व्यक्ति के जीवन में ऊपर की तरफ देखें तो व्यक्ति यहाँ कुल मिलाकर मेहनत करने वाला है और भाग दौड़ कर रहा है और प्रयास कर रहा है। मानसिक टेंशन से तो नहीं गुजरेंगे आप, थोड़ा सा स्वास्थ्य के लिए मैं कह सकता हूँ कि नीचे जब इस तरह का पर्वत थोड़ा सा हो जाए तो स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखना है और बुरी आदतों से बचना है। अब बात करते हैं इसके बाद में हम आपकी सीधा सीधा व्यापारिक रेखाओं के बारे में। व्यापारिक रेखा एक शुक्र पर्व से निकली, यहाँ इसका जाकर के ऐसे वो एक रेखा ये मणिबंध से होकर के इस प्रकार से निकली और दूसरी रेखा ये दूर स्थानों से जुड़ करके इस प्रकार से निकली। यानी कि कुल मिलाकर के व्यापार में आपको ये बेलदार चीजें ये जब जाके चलती हैं इस प्रकार से, तो व्यक्ति के जीवन में ये अपने आप में संघर्ष कराने वाली स्थिति है। यानी आपका जो व्यापार आप करेंगे उसमें कोई आपको आसानी से लड्डू नहीं मिलने वाला है, उसमें कुछ ना कुछ आपको टेढ़े बेके रास्तों से गुजरना पड़ता है और उसके बाद में स्वयं को सिद्ध करने की स्थिति बनती है। क्योंकि इसमें एक रेखा Bhagya rekha भी यहाँ से चंद्र पर्वत से ही इन्वॉल्व कर रही है, तो ये बताती है कि जब तक आप टूर ट्रेवलिंग सप्लाई इस चीज से नहीं जुड़ेंगे, इसमें शुक्र पर्व का भी इन्वॉल्वमेंट है, जब तक आप इसके साथ नहीं जुड़ेंगे तब तक आपके जीवन के अंतर्गत आपको सफलता नहीं मिलेगी। यानी व्यापार के अंदर काफी टेढ़ मेढ़ है, इस प्रकार को दिखलाने वाली ये रेखा यहाँ पर बताती है। Bhagya rekha में भी बता दिया कि दूर स्थान तक भाग दौड़ के लिए तैयार हो जाइएगा। आइए बात करता हूँ इसके बाद में सीधा सीधा आपके शुक्र पर्व के बारे में।
शुक्र पर्व, और यहाँ पर अगर आप देखें तो इसके अंदर क्रॉस के चिन्ह हैं, यव के चिन्ह हैं, यहाँ एकदम ब्रैकेट्स जो है वो दूषित हो जाते हैं, यानी पूरा शुक्र एकदम खराब, साधन खराब, पत्नी से टकराव, कुल मिलाकर अच्छे संसाधनों से सज्जित ना होना, ये सब स्थितियाँ यहाँ पर आपके शुक्र पर्व पर दिखलाई पड़ती हैं। तो ये अपने आप में अच्छी बात नहीं कही जा सकती। अब मैं बात करूंगा आपके यहाँ पर सीधा सीधा आपकी Aayu rekha के बारे में। Aayu rekha और यहाँ से चलती है और बहुत ही मजबूती के साथ चलती है, और जाने के बाद में ये यहाँ जाकर के टू मुखी होकर, दो मुखी होकर के चल जाती है, यानी कुल मिलाकर जीवन का बुढ़ापा सुरक्षित और साथ ही साथ Aayu rekha यहाँ लगभग 80 प्लस। तो ये सब चीज़ें सूर्य का पर्व की रेखा का संबंध आपके जीवन में भागदौड़ को बता रहा है और इनका क्या फल है ये आपके सवालों से मैं बता रहा हूँ। आपने सारी कहानी मुझे बताई, मेरा फर्ज बनता है मैं उस बात को पूरी क्लियर यहाँ पर ना करूँ तो अच्छी बात है, क्योंकि मेरा ये काम नहीं है कि मैं किसी की सारी बातों को यहाँ बताऊँ। कुल मिलाकर के आप इस समय केमिकल का काम करने जा रहे हैं और केमिकल के काम में आपको सफलता मिलेगी या नहीं मिलेगी, इस बात का आपका मुझसे सवाल है। जब मैं आपके 37 पर जाता हूँ तो ये देखिए यहाँ आपके 36वें वर्ष के बाद आपका एक नया उदय हो रहा है, और इसको यदि देखूं तो यहाँ एक रेखा ये इस प्रकार से आकर के यहाँ यहाँ जुड़ रही है, यानी ये एक बहुत मोटा इन्वेस्टमेंट बहुत आगे का है, वो तो इतना ऐसा कुछ नहीं कभी वो और रेखा अच्छी बन जाए खराब बन जाए वो की बात है। लेकिन जहां मैं आपके सैंतीसवें वर्ष की बात कर रहा हूं तो उससे पहले यहां आपका भाग्य ने यहां 35 पर छोड़ा, ठीक है। ये वो स्थितियां थी जो आपके जीवन में पहले जैसे आपको कोई और जॉब मिलती रही, उससे थोड़े दिन लाभ चला इस तरह से, तो ये वो स्थितियां यहाँ पर रही हैं। लेकिन वर्तमान में जो स्थिति आ गई है वो सैंतीसवें वर्ष में, और इधर भी सैंतीसवें वर्ष से ही भाग दौड़ यानी दूर स्थान से संबंध बनाकर चलने वाली दोनों तस्वीरें हाथ के अंदर क्लियर हैं। यानी आपके जीवन की अगर मैं कहूं तो बिल्कुल जो आप हमने काम कर रखा है उससे संबंधित और काम भी आप जोड़ सकते हैं। जैसे केमिकल में आप कह रहे हैं तो बिल्कुल केमिकल का काम कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा कोई इतना जहाँ पे दशा भी खराब नहीं है। और जहाँ तक आ, काम का सवाल है तो अभी आपकी दशा बहुत सही है। मैं समझता हूँ अब आप सही जगह पे चुनाव कर चुके हैं और इस तरफ आप बढ़ते चले जाइए। इसमें आपको भटकाव नहीं करना है, क्योंकि आपकी कनिष्ठा उंगली थोड़ा गहराई में जाती है तो थोड़ा सा टूट जाता है व्यक्ति भागदौड़ के बाद। अगर उसको थोड़े दिन लाभ न मिले, निश्चित रूप से इसमें ज़्यादा लाभ मिलेगा। भागदौड़ करनी पड़ेगी, दूर स्थानों से जुड़ना पड़ेगा, क्योंकि शुक्र पर्व से आपकी यहाँ पर व्यवसायिक रेखा का संबंध भी था। तो करिए शुरू, आपका व्यवसाय चलेगा, निश्चित चिंता मत करिएगा।
वैवाहिक कले का जहाँ तक सवाल है, कोई भी अगर मैं देखूँ तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ 36 का आंकड़ा भर है, बाकी कोई तलाक की संभावना कहीं से भी कहीं तक नहीं है। आपका व्यवसाय जब स्थिर होने लग जाएगा, आप उसमें बिजी हो जाएंगे, तो ये सब स्थितियाँ अनुकूल हो जाएंगी, क्योंकि शुक्र पर भी बहुत इन्वॉल्वमेंट है, तो इस समय परेशानी की दशा है, लेकिन तलाक कहीं नहीं है। बार बार काम बदलना पड़ता है, और उससे पहले आपने बताया कि मैंने नौकरी भी की या और कुछ भी किया। आप चिंता ना करें, मैं कुछ उपाय बताने जा रहा हूँ, ज़रा बस उसको कर लीजिए, क्योंकि वो मुश्किल काम है, वो वो ही कर पाता है जिसका भाग्य अच्छा होता है। तो यहाँ कर्मेश के लिए मैं आपको भाग्य बताने के लिए, उज्जवल करने के लिए बता रहा हूँ, उसको कर लीजिएगा। निश्चित रूप से आप फिर मुझे याद करेंगे कि वास्तव में मुझे जॉब नहीं बदलनी पड़ी और मेरा काम बहुत बढ़िया चल रहा है। तो हो जाएगा सब। अब आपके जीवन सब ठीक कब होगा, अब से समझ लीजिए आपका ठीक होना शुरू हो गया है। आती है, मैं आपको बताता हूँ उपाय। देखिए, एक बेहतरीन सा पन्ना पहनिए। पहले मैं आपकी डिसीजन पावर को मजबूत करना चाहता हूँ। शायद आपने कोई अंगूठी यहाँ पहन रखी हो, अगर पन्ना पहन रखा है तो अच्छी बात है, और उसको पन्ने को पहन करके रखिएगा। अगर नहीं पहना है तो मुझसे संबंध कीजिए। कोई भी अगर मोती पहना हो तो तुरंत उतार दीजिए। तो पन्ना मुझसे ले लीजिएगा, मैं पहुंचा दूंगा आपके पास स्थान बना करके, बनवा करके। तो एक बेहतरीन सा पन्ना पहनिए। साथ ही साथ देखिए, मैं तीन पूजा बता रहा हूँ आपको। तीन में से कोई सी एक पूजा पकड़नी है आपको, और उस पूजा को करना है नित्य। उसका फल मिलना शुरू होगा आपको 108 दिन बाद। तो उसके बाद भी आपकी पूजा जितनी मजबूत होती जाएगी उतना जीवन में आपका व्यवसाय मजबूत हो जाएगा। या तो आप विष्णु सहस्त्रनाम पढ़िए रोजाना, या गोपाल सहस्त्रनाम पढ़िए रोजाना, और या राम रक्षा स्रोत पढ़िए। तीनों में से कोई सी भी पूजा पढ़ लीजिए। दोनों तीनों में से एक पूजा आपको कोई सी पकड़नी है। अगर आप तीनों कर सकते हैं तो इससे तो बढ़िया कोई बात ही नहीं है। कुल मिलाकर के आपको विष्णु सहस्त्रनाम, गोपाल सहस्त्रनाम और साथ ही साथ राम श्री राम रक्षा स्रोत, तीनों में से कोई सी एक पूजा शामिल कर लीजिए। फिर देखिए आपके जीवन में तरक्की के द्वार कितनी तेजी के साथ खुल जाएंगे। नमस्कार।